हेलो प्यारे बच्चों, Little Story World में आपका स्वागत है। Dear Parents, आप लोग प्लीज़ स्क्रीन को टर्न कर दीजिए क्योंकि बच्चे सिर्फ स्टोरी को सुनकर एंजॉय करेंगे। तो बच्चों, आई होप कि आपको हिंदी कहानियाँ अच्छी लग रही होंगी। मुझे प्लीज़ बताइए Instagram के थ्रू, लिंक आप लोग के लिए है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अभी तक हम कहानियाँ सुनते थे एनिमल्स की और बच्चों की। आज हम कुछ नया सुनने वाले हैं। आज हम सुनने वाले हैं एक राजा की कहानी, the story of a wise king. Are you excited? I am so excited. तो चलो आज की स्टोरी हम स्टार्ट करते हैं। सालों पहले एक नगर में एक बुद्धिमान राजा राज्य करता था। राजा मीन्स किंग एंड राज्य मीन्स अपना किंगडम चलाता था। और वो बहुत बुद्धिमान था, यानी कि बहुत वाइज था। उनकी बुद्धि और होशियारी की चर्चा दूर दूर तक होती थी। राजा कभी भी बिना सोचे समझे कुछ नहीं कहता और ना ही किसी आरोपी की बात सुने उसे सज़ा सुनाता था। आरोपी यानी कि जिसने कुछ पर, कुछ गलत कर दिया हो तो उसे वो पनिश तब तक नहीं करता था जब तक वो पूरी बात को अच्छे से समझ नहीं लेता था। उसकी बुद्धिमत्ता के चर्चे सुनकर आसपास के राजा, रानियां और राजकुमारी आदि उससे जलते थे। बुद्धिमत्ता मीन्स उसका जो इंटेलिजेंस था, उसका जो विजडम था, उसकी वजह से आसपास के सारे राजा, रानी, राजकुमार, राजकुमारियाँ सब उससे जलते थे। इसी जलन के चलते सभी उस राजा की बुद्धिमत्ता की परीक्षा लेने के लिए नए-नए तरीके अपनाते थे। अब ऐसा होता है ना कि हमें लगता है अच्छा ये ज़्यादा स्मार्ट है तो चलो इससे ना एक ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो ये जवाब ही ना दे पाए, ताकि ऐसा पता चल जाए कि हाँ हाँ ये तो डम्ब है, इसे कुछ नहीं पता। तो आसपास के जो राजा रानियाँ थे वो हमेशा ऐसे ही करते रहते थे कि वो जो बुद्धिमान राजा था उसका टेस्ट लेते रहते थे। हर बार राजा दूसरे राज्य के शासकों द्वारा ली गई परीक्षा में खरा उतरता था और खुद को होशियार और योग्य राजा साबित कर देता था। यानी कि जब जब उसका टेस्ट लिया जाता था वो अपने आप को और ज़्यादा होशियार यानी कि और ज़्यादा वाइज एंड क्लेवर साबित कर दिया करता था, प्रूव कर देता था। एक दिन राजा की परीक्षा लेने के लिए एक राजकुमारी आई। राजकुमारी मीन्स अ प्रिंसेस। उसके हाथों में दो फूलों की माला थी। आपने फूलों की माला देखी है जो हम भगवान जी पर चढ़ाते हैं, बड़ी सी माला। तो उसके हाथ में दो मालाएं थी। दोनों माला में से एक असली फूल से बनी थी और एक नकली। तो उन दोनों मालाओं में से एक तो रियल थी और एक आर्टिफिशियल थी। उन दोनों मालाओं को देखकर उनका डिफरेंस बिल्कुल पता नहीं चल पाता था। इसी वजह से राजकुमारी ने राजा के सामने दोनों मालाएं रखकर पूछा, हे राजन, अगर आप बुद्धिमान हैं तो बताइए कि इनमें से कौन सी माला असली है। राज दरबार में बैठे सभी दरबारी माला को देखकर हैरान थे, क्योंकि किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था कि असली फूलों की माला कौन सी है। सभी इस सोच में थे कि राजा कैसे बता पाएंगे कि असली फूलों की माला कौन सी है। राजा भी माला को देखकर परेशान होने लगे। उसी वक्त उनके दिमाग में एक आइडिया आया। उन्होंने तुरंत अपने एक सेवक से कहा, बगीचे की खिड़कियां खोल दी जाएं। सेवक ने बगीचे की खिड़की को जैसे ही खोला तो राजा ने देखा कि फूल पे बैठी मधुमक्खियां खिड़कियों से राज दरबार में आ रही हैं। वे कुछ देर मधुमक्खियों को देखते ही रहे। जैसे ही एक मधुमक्खी एक फूल की माला में बैठी, वैसे ही राजा ने कहा कि मैं अब बता सकता हूँ कि असली माला कौन सी है। राजा ने तुरंत उस माला की तरफ इशारा किया जिस पर मधुमक्खी बैठी हुई थी। राजा की होशियारी देखकर दरबार में मौजूद सभी उनकी तारीफ करने लगे। सभी कहने लगे कि हर राज्य को आपके जैसे बुद्धिमान राजा की ही ज़रूरत है। राजकुमारी भी राजा की बुद्धिमत्ता देखकर खुश हो गई। उसने भी बुद्धिमान राजा की तारीफ में कुछ शब्द कहे और अपने राज्य के लिए निकल पड़ी। इस कहानी से हमने क्या सीखा कि अगर व्यक्ति बुद्धि का इस्तेमाल करे तो वह हर प्रश्न का सही जवाब दे सकता है और हर मुसीबत का हल भी निकाल सकता है। आपको समझ में आया ना क्या हुआ? जैसे ही उसने विंडो खोली तो बाहर से एक फ्लाई आ गई। फ्लाई क्या करती है? फूलों पर बैठती है, मधुमक्खी, हनी बी। हनी बी क्या करती है? फूलों पर बैठती है और फूलों का रस चूसती है। तो जैसे ही वो मधुमक्खी अंदर आई तो वो कहाँ बैठेगी? असली माला पर ही बैठेगी ना, असली फूलों की माला पर। नकली पर बैठकर उसे क्या मिलने वाला था? तो बस उस मधुमक्खी ने राजा को ये बता दिया कि ये वाली जो माला है ये असली है। राजा ने अपना दिमाग लगाया और वो ये वाली परीक्षा में भी खुद को बुद्धिमान साबित कर पाया। ऐसे ही मैं आपको हमेशा बहुत सारी स्टोरीज़ में ये बता चुकी हूँ कि कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है, अगर हम उसका दिमाग लगाकर, अगर हम हमारे पूरे माइंड को यूज़ करके उसका आंसर ढूंढते हैं तो हमें ज़रूर मिलता है। हमें हर एक प्रॉब्लम का सल्यूशन समझदारी से सोचने पर मिल ही जाता है। तो I hope कि ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो आप प्लीज़ इस स्टोरी को लाइक कर देना। चलिए अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आपको अपना screen time रखना है बिल्कुल लिमिटेड। गुड हैबिट्स को फॉलो करते रहिए। बाय।